Welcome to diwakarphysics. चलिए इस वीडियो में हम, अ, CLASS 6 का चैप्टर वन, नंबर 1 matter के बारे में क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे। तो आप इस, अ, वीडियो के ज़रिए अपना होमवर्क भी पूरा कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं, पूरे question answers, details, short questions, तो सब कुछ आपको इसमें मिल जाएगा। पूरा वीडियो देखिए, आपको बहुत ही फ़ायदा होने वाला है। तो चलिए हम, अ, पहला क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन है डिफाइन matter. तो आंसर क्या है? आंसर है anything that has mass, occupy space and can be perceived by our senses is called matter. तो जो भी बॉडी है उसका मास है, वो उसका वॉल्यूम है, इट ऑक्यूपाई स्पेस, ठीक है, और उसको हम अपने सेंस के द्वारा फील कर सकते हैं, ठीक है, जैसे टच कर सकते हैं, देख सकते हैं, फील कर सकते हैं, उसको बोलते हैं matter. जैसे एग्जाम्पल क्या क्या होगा, आप क्या क्या देख सकते हैं घर में, है ना, टेबल देख सकते हैं, ठीक है, टेबल देख सकते हैं, फुटबॉल देख सकते हैं, बॉल देख सकते हैं, प्लेट्स देख सकते हैं, ठीक है, और बहुत सारी चीज़ें जो घर में हम देखते हैं, चारों तरफ देखते हैं, है ना, टेबल देख सकते हैं। तो ये सब जो है, आ, इसके मास होता है, और वो they occupy space and they can be felt और एक्सपीरियंस और परसीव्ड बाय our senses. सो ये हो गया एग्जाम्पल, ठीक है। अभी जैसे ये जो matter है ये, आ, हम जो देख सकते हैं, फील कर सकते हैं। अभी पूरा यूनिवर्स जो है वो क्या होता है, एनर्जी एंड matter में डिवाइड करते हैं। तो एनर्जी को हम जैसे बोल सकते हैं doesn't have mass, doesn't occupy space, है ना, तो हम बोल सकते हैं। तो पूरा यूनिवर्स एनर्जी और matter में डिवाइड करते हैं। तो इसलिए जो matter वो है जिसके पास मास होता है, आ, वो अपना जगह लेता है, वॉल्यूम होता है उसका, और हम सेंस ऑर्गन्स द्वारा फील कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गया matter. अभी नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, what is matter made of. Matter किस चीज़ से बना हुआ है। Matter is composed of large number of small particles like atoms, molecules, ions. हाँ, तो काइनेटिक थ्योरी है, एक थ्योरी बताता है, kinetic theory of matter, that it is made up of large number of small particles. कौन कौन से हैं? एटम्स, मॉलिक्यूल्स और आयंस। ठीक है, तो ऐसे बोल सकते हैं। अभी हम एक एक पार्टिकल्स के बारे में जानेंगे। सो what are atoms, ये हम जानेंगे। तो एटम क्या है? Atom is the smallest unit of a substance और एन एलिमेंट। ठीक है, smallest substance, smallest unit, smallest particle which may or may not have an independent existence but always takes part in the chemical reaction with the other atoms. ठीक है, तो जैसे, जैसे हम देख सकते हैं हाइड्रोजन का, हाइड्रोजन गैस है तो उसको हम लोग H से लिखते हैं, लेकिन ये क्या होता है, ये हमेशा दो हाइड्रोजन एटम मिलके, दो हाइड्रोजन एटम मिलके रहता है। ठीक है, तो इसलिए जब हम ये जो ये हो गया एटम है ना, तो ये एटम हमेशा इंडिपेंडेंटली नहीं रह सकता है क्योंकि ये बहुत रिएक्टिव होता है। इसलिए एक और हाइड्रोजन, जैसे हाइड्रोजन एक और हाइड्रोजन के साथ मिलके ये एक साथ H2 के तौर पर रहेगा, तो ये इंडिपेंडेंट है। लेकिन इंडिविजुअली ये जो हाइड्रोजन एटम है ये इंडिपेंडेंट नहीं है, तो इसलिए हम बोल सकते हैं it cannot exist independently, may not have independent existence. लेकिन किसी किसी का होता है, जैसे सोडियम, हम ये सोडियम अकेला ही एटम रहता है, ये Na2 ऐसे करके Na3 ऐसे करके नहीं होता है, तो अकेला एटम ही वो इंडिपेंडेंटली रह सकता है। ठीक है, ये सोडियम, तो इसलिए बोलते हैं कि एटम्स हैव और may not have independent existence. कुछ एटम्स अकेले रहते हैं और कुछ एटम्स रिएक्ट करके दो या तीन मिलके रहते हैं। ठीक है, तो ये हो गया एटम का बात। तो ये हो गया हाइड्रोजन एटम और, और एक हाइड्रोजन के साथ मिल, मिल के ये H2 बनता है, और ये क्या है, ये है मॉलिक्यूल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा व्हाट इज मॉलिक्यूल, है ना, मॉलिक्यूल के बारे में पढ़ेंगे। तो क्या सीखा हमने, atom will combine with another atom to form the molecule. और ये जो H2 है ये स्टेबल है, तो हमेशा ये, अ, अलग से रह सकता है, इंडिपेंडेंटली रह सकता है। तो चलिए देखते हैं next, what is, what are molecules.
तो मॉलिक्यूल क्या है? A molecule is the smallest unit of matter. ये भी स्मॉलेस्ट है, एटम भी स्मॉलेस्ट था, लेकिन ये स्मॉलेस्ट है which can exist independently. और एटम क्या है? May or may not have independent existence, लेकिन it can exist independently and retains all the properties of the substance. जैसे यदि हम हाइड्रोजन गैस है तो हाइड्रोजन गैस का जितना प्रॉपर्टी है वो हाइड्रोजन एच टू से हम लोग पता कर सकते हैं, है ना। तो उसी तरह बिहेव करेगा जैसे पूरा गैस बिहेव करेगा। तो इसका मतलब हो गया ये। तो अभी हमने क्या देखा, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन मिलके क्या बनेगा, ये हो गया हाइड्रोजन, ये हो गया एटम, ये एटम्स हो गए और ये मॉलिक्यूल हो गया, ठीक है, मॉलिक्यूल्स। तो यदि आपको देखने को मिलेगा टू एच, उसका मतलब क्या है, टू एटम्स ऑफ हाइड्रोजन, यहाँ दो, दो एच लिखा है, ठीक है, ये दो एटम्स ऑफ हाइड्रोजन हम लिखेंगे, लेकिन यदि एच टू लिखा है तो ये हो गया one molecule of hydrogen is made of two atoms of hydrogen. तो मॉलिक्यूल का एक पर्टिकुलर फार्मूला होता है ना, ये एच टू मॉलिक्यूलर फार्मूला हो गया। तो लेकिन ये टू एच लिखा है तो ये हो गया टू एटम्स ऑफ हाइड्रोजन। तो टू एच लिखने से ये मॉलिक्यूल नहीं है, मॉलिक्यूल जब बनेगा तो एच टू लिखते हैं इसे, ये स्टैंडर्ड, आ, रिप्रेजेंटेशन है, ठीक है। तो समझ में आ गया एटम्स और मॉलिक्यूल्स के बारे में। देखिए अभी, आ, जो एटम्स होते हैं, हम्म, वो क्या करते हैं, देखो आयंस के बारे में पढ़ेंगे। एन एटम और molecule that has gained और lost one or more electrons and so has negative और positive charge is called an ion. तो आयन क्या होते हैं, ये चार्ज्ड एटम्स बोलते हैं, ठीक है। तो ये कैसे, तो जब एटम गेन करेगा इलेक्ट्रॉन या इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तब वो आयन बनता है। जैसे सोडियम, सोडियम यदि ये एक इलेक्ट्रॉन लूज कर सकता है तो ये बन जाता है एन ए प्लस, तो ये हो गया सोडियम आयन।
ठीक है, ये एन ए, तो एन ए है न्यूट्रल, कोई चार्ज नहीं है इसमें, वो एक इलेक्ट्रॉन लूज कर सकता है क्योंकि उसके आखिरी, अ, ऑर्बिट में एक इलेक्ट्रॉन रहता है, जो आप केमिस्ट्री में डिटेल में सीखेंगे। तो लूज कर देगा तो वो एन ए प्लस बन जाएगा। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव होता है, इसलिए जब नेगेटिव चला गया तो वो पॉजिटिव डेवलप होगा। तो ऐसे ही क्लोरीन जो है, यदि वन इलेक्ट्रॉन गेन करता है तो क्लोराइड आयन बनता है माइनस वन। तो क्या समझ में आया, यदि कोई गेन करेगा इलेक्ट्रॉन तो पॉजिटिव बनेगा और लूज करेगा तो नेगेटिव बनेगा। ठीक है, नेगेटिव गेन करेगा तो नेगेटिव, लॉस करेगा तो पॉजिटिव। तो ये हो गए आयंस। तो ये भी matter में रहता है, खास करके जो लिक्विड में यदि कुछ आप मिला देते हैं सोडियम क्लोराइड, तो ये आयंस आपको मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, what are the properties of a particle, properties of particles in a matter. Okay, particles के बारे में हमने पढ़ा, तो उनके और क्या क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, है ना, कॉमन प्रॉपर्टीज़ हम देखेंगे। So the properties of the particles are, number one, the particles are very small in size. तो बहुत छोटे होते हैं, हम लोग, अ, दिखाई नहीं देगा directly, by the naked eye we can not see. तो कितना है यहाँ पर उसका साइज बताया है, उसका साइज बताया है ten to the power minus eight to ten to the power minus ten metre, इतने छोटे होते हैं। तो एक मीटर को इतने से डिवाइड करना है, वन, और उसके बाद सिक्स एट जीरोज़, तो कितना होगा, है ना। तो इसका मतलब होता है ten to the power minus eight का मतलब होता है वन बाई वन फिर एट जीरोज़, तो इसका मतलब होता है ये। तो एक मीटर को इतने से डिवाइड कर दीजिए तो कितना छोटा होगा, तो इसका मतलब बहुत ही छोटा होगा, तो हमको दिखाई नहीं देता है। नेक्स्ट है the particles have space between them. जो पार्टिकल जो अरेंज्ड होंगे तो उनके बीच में एक स्पेस रहेगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं इंटरमोलिकुलर स्पेस और डिस्टेंस, ठीक है, ये मॉलिक्यूल के बीच में।
और जब मॉलिक्यूल्स पास पास में होंगे तो उसका इंटरमोलिकुलर स्पेस होगा सेंटर से लेके सेंटर तक। तो वो टच भी हो रहे हैं तो फिर भी हम बोल सकते हैं सेंटर से सेंटर तक कुछ डिस्टेंस है। तो they have intermolecular space. यदि दूर दूर रहेंगे मॉलिक्यूल्स तो ज़्यादा स्पेस होगा, ज़्यादा डिस्टेंस होगा, पास में रहेंगे तो कम होगा। तो नेक्स्ट पॉइंट है the particles are constantly moving. तो जो पार्टिकल्स होते हैं, एटम्स, मॉलिक्यूल्स, वो हमेशा चलते रहते हैं, वाइब्रेट करेंगे, एक से ज-, एक जगह से दूसरे जगह जाएंगे, ठीक है। तो सब पॉइंट हो गया पार्टिकल्स आर कॉन्स्टेंटली मूविंग। तो क्या है इसका मतलब? The molecules are never at rest but always moving in zigzag path, इधर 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 ऐसे, डेफिनेट पाथ नहीं है, कभी इधर कभी इधर ऐसे ऐसे करके मूव करते रहेंगे। हम्म, सो अभी जब मूव करते हैं तो उनके पास एनर्जी है, है ना। तो उनके पास दो टाइप की एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी। तो ये आप डिटेल में बाद में एनर्जी चैप्टर में सीखेंगे और हायर क्लास में डि-, डिटेल में सीखेंगे, फार्मूला सीखेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा आइडिया आपको होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ लिख के रखा है, काइनेटिक एनर्जी क्या है, the energy due to the motion of the particles. वो चल रहे हैं इसलिए उनके पास एनर्जी है, ठीक है, उसको बोलते हैं काइनेटिक एनर्जी। और पोटेंशियल एनर्जी होता है, वो लोग मूव करते रहते हैं तो अपना पोजीशन चेंज करते हैं और दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ इंटरैक्ट करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। तो उसके वजह से the energy due to the position of the particles and due to the interaction between the particles is called potential energy. तो ये दो टाइप के एनर्जी होंगे, ठीक है। और वो इसलिए हमेशा वाइब्रेट करेंगे, मूव करेंगे, तो ये हम देख सकते हैं। और फोर्थ प्रॉपर्टी है पार्टिकल्स अट्रैक्ट ईच अदर। तो मॉलिक्यूल्स अट्रैक्ट ईच अदर, ठीक है। तो उसी को the force of attraction between the molecules of a, in a matter is called intermolecular force of attraction. तो याद रखिए इसको। तो ऊपर में हमने इंटरमोलिकुलर स्पेसिंग देखा था, इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस देखा था। अभी यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन। दो मॉलिक्यूल अट्रैक्ट करेंगे, उसको बोलते हैं फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what are the states of matter. तो matter जो है अलग-अलग स्टेट में रह सकता है, तो वेरी इजी है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। ठीक है, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस, तो ये तीन स्टेट्स है, तो याद रखना है। अभी हम एक एक करके पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ेंगे सॉलिड के बारे में, state the properties of solid. तो सॉलिड क्या होता है और क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ है हम देखेंगे। तो अब सॉलिड क्या होता है, तो solid, uh, solid is a state of matter which has, तो याद रखिए डेफिनेट शेप। ठीक है, उसका डेफिनेट शेप रहता है। जैसे मैं यहाँ पर पेन लेके रखा हूँ तो ये सॉलिड है, इसका देखिए डेफिनेट शेप है। मैं इधर करूँ, फोर्स लगाऊँ, छोड़ दूँ ऐसे ही, तो इसका हमेशा एक ही शेप रहता है। डेफिनेट वॉल्यूम है, है ना, तो ये वॉल्यूम सेम रहेगा, ऐसे पार्टिकल्स इधर उधर नहीं जाएँगे, है ना। जो वॉल्यूम है इसका स्पेस, uh, इट ऑक्यूपाइज वो सेम रहेगा। फिर, uh, इसमें molecules, which has molecules that are closely packed, तो इसमें सॉलिड में मॉलिक्यूल होते हैं एकदम पास पास में होते हैं, ठीक है, क्लोजली पैक्ड। और लीस्ट इंटरमोलिकुलर स्पेस, तो मोलिकुलर स्पेस क्योंकि क्लोजली पैक्ड है तो इंटरमोलिकुलर स्पेस जो है वो लीस्ट होगा, इसलिए ये टेक्निकल टर्म्स है, इसको आपको आंसर वगैरह में गिव रीजन टाइप में ये लिखना है। इंटरमोलिकुलर स्पेस, इंटरमोलिकुलर फोर्स, ये सब आपको गिव रीजन टाइप के क्वेश्चन में यूज़ करना है। और क्योंकि वो पास में होते हैं इसलिए उनके बीच में maximum intermolecular force of attraction होगा, ठीक है। तो ये हो गया, आ, सॉलिड। तो एग्जाम्पल क्या हो गया, ये पेन, टेबल, चेयर, है ना, ये सब हो गया, बुक, सब हो गया सॉलिड। अभी हम लिक्विड के बारे में पढ़ते हैं। अभी लिक्विड के बारे में पढ़ेंगे। Liquid is a state of matter which has definite volume. अभी लिक्विड का वॉल्यूम सेम रहेगा but does not have definite shape, ठीक है, शेप, uh, डेफिनेट नहीं रहेगा। uh, वो जो है वो, uh, they take the shape of the container, जिसमें जैसे शेप, uh, के कंटेनर में डालेंगे उसी शेप में चले जाएँगे। uh, इसका क्या कारण क्या है, the molecules, uh, are there but they are not very closely packed, ठीक है। और उनके बीच में जो इंटरमोलिकुलर स्पेस होता है वो थोड़ा more than that of, uh, solid, solid molecules.
solid molecules. And, uh, intermolecular force of attraction भी कम है, less than that of a solid molecules. तो इसलिए, uh, उनके पास डेफिनेट शेप नहीं रहता है, ठीक है। स्पेसिंग थोड़ा ज़्यादा और अट्रैक्शन थोड़ा कम सॉलिड से। तो कंपैरिजन आपको पढ़ना है। अभी हम गैस के बारे में पढ़ेंगे। अभी देखेंगे गैस के बारे में। State the properties of a gas. A gas is a state of matter. जैसे ऊपर में हमने सॉलिड लिक्विड के बारे में पढ़ा, वैसे ही पॉइंट्स आपको यहाँ पढ़ना है। Does not have definite shape, does not have definite volume. तो इसमें दोनों में ही वॉल्यूम और शेप डेफिनेट नहीं है। वो, उम, उसका शेप, अ, पूरा ले लेता है, जो कंटेनर है फ्री स्पेस पूरा ले लेता है, इसलिए उसका वॉल्यूम भी पूरे, उम, जो कंटेनर होगा उसमें फैल जाएगा, अ, उसका ही वॉल्यूम हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया। और थर्ड पॉइंट में है, अ, gas has molecules that are very loosely packed. तो सॉलिड में टाइटली पैक्ड, क्लोजली पैक्ड, और लिक्विड्स में, अ, नॉट वेरी क्लोजली पैक्ड, और इसमें वेरी लूजली पैक्ड। तो डिफरेंस भी आ, आ सकता है क्वेश्चन में, तो आपको कंपेरेटिव पॉइंट्स लिख सकते हैं। अभी, अ, gas has a maximum intermole has maximum intermolecular, uh, space between the particles, तो सबसे ज़्यादा रहेगा क्योंकि मॉलिक्यूल्स दूर दूर रहेंगे, लूजली पैक्ड है इसलिए दूर में रहेंगे। इसलिए नेक्स्ट पॉइंट देखिए, has the least force of attraction और the least intermolecular force of attraction between the molecules और पार्टिकल्स। तो ये हो गया 5 पॉइंट्स दोनों का। तो एग्जाम में आपको 3 मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है, आ, तो 3 पॉइंट सबका लिखने के लिए, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ से लिख सकते हैं। चलिए अभी हम कुछ गिव रीजन टाइप के क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, अ, solids have fix shape and size. तो क्यों है, तो आपको, अ, यहाँ पर टेक्निकली आपको आंसर लिखना है। तो सबसे पहले है कि, उम, the solids have fix shape and size because the molecules are very closely packed, ठीक है। ये हो गया एक, अ, नॉर्मली लिखेंगे। फिर यहाँ पर जो इंटरमोलिकुलर स्पेस के बारे में लिखेंगे इज़ वेरी लेस, ठीक है, and intermolecular force of attraction is maximum और वेरी लार्ज। तो ये इंटरमोलिकुलर फोर्स, इंटरमोलिकुलर स्पेस के बारे में आप लिखते हैं तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है the fragrance of incense stick, जो अगरबत्ती हम जलाते हैं तो वो fragrance spreads out in air to a distance, दूर दूर तक वो फ्रेग्रेंस चले जाता है, क्यों? तो ये क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन ये है, अब आंसर लिखेंगे fragrance of incense stick spreads out to air in a distance to a distance because the intermolecular space between the air molecule is large. ठीक है, वो गैस है तो गैस के बीच में इंटरमोलिकुलर स्पेस है and the molecules from burning stick, ठीक है, burning incense stick move, ठीक है, जो molecules from the incense stick, so incense stick यानी कि अगरबत्ती से जो <clears throat> जल रहा है तो वहाँ से जो मोलिक्यूल्स निकल रहे हैं, so they move in a zigzag path in the space between the air molecules, ठीक है, to reach a to reach the distance. तो उसके बीच में वो जिगजैग पाथ यानी कि फ्री पाथ मिल रहा है, स्पेस ज़्यादा है तो वो दूर दूर तक जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर दो पॉइंट आपने लिख लिया, इंटरमोलिकुलर स्पेस ज़्यादा है और जो इंसेंस स्टिक से जो मॉलिक्यूल्स निकल रहे हैं वो जिगजैग मोशन में जाते हैं। तो दो पॉइंट लिख लिया, दो मार्क्स आपको आराम से मिल जाएगा। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन है, give reason solids expand very little on heating but liquids expand more. तो रीज़न क्या है, solids expand very little because of intermolecular force of attraction is very strong. तो सॉलिड में स्ट्रांग होता है तो मॉलिक्यूल्स दूर दूर नहीं जाना चाहिए, है ना, लेकिन intermolecular force of attraction is less in liquid, so they expand more on heating. तो यहाँ पर वन वर्ड आंसर हम आ, देखते हैं, anything that has mass and occupies space. तो आपने क्या समझा पूरा डिस्कशन से, तो ये है matter, ठीक है, matter. नेक्स्ट है the space between the molecules of a matter, that is intermolecular space और distance. State of matter is where molecules are very closely packed, तो solid. The state of matter with fixed shape, ये भी solid. State of matter with fixed shape and volume, ये भी सॉलिड होगा। State of matter that that are easily compressible, तो ये गैसेस, तो उसको कंप्रेस कर सकते हैं, शेप चेंज कर सकते हैं तो वो है गैसेस। इंटरमोलिकुलर स्पेस ज़्यादा रहते हैं तो कंप्रेस होते हैं। Solids can not be compressed, liquids are slightly compressible. The state of matter that can be beaten into sheets, तो ये हम सॉलिड लिखेंगे क्योंकि लिक्विड का अपना कोई शेप नहीं होता है तो उसको शीट्स के शेप में नहीं दे सकते, गैसेस के नहीं दे सकते, तो सॉलिड को ही दे सकते हैं। State of matter which are usually very hard, तो ये भी सॉलिड हो। ठीक है, तो इस तरह से हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो अच्छा से इसको पढ़िए और डिस्कशन को सुनिए तो आपको बहुत अच्छा से रिवीजन हो जाएगा। तो आपके टेक्स्ट बुक में और भी क्वेश्चंस होंगे तो उनको भी आप अच्छा से लिख सकते हैं।